हेलो एवरीवन, स्वागत है pw only ias में। आज हमारे बुक का पार्ट, एक नया पार्ट हम शुरू कर रहे हैं जहां पे हम बात करेंगे कि पॉलिटिकल डायनामिक्स जो इंडिया की है वो कैसी चल रही है, क्या इलेक्शन है, क्या चीजें हैं। ये पार्ट सारा ये बता रहा है जितना हमारा ह्यूमन एंगल है हमारी polity में। वैसे तो सभी कुछ ह्यूमन एंगल ही है, पर हम यहां से शुरू करेंगे बात करना सबसे पहले Political Parties की। Political Parties मतलब why do we even need a political party, क्या जरूरी क्या हो गया है एकदम से, इतनी बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि हमको मोनार्की से हटके राजे सब रजवाड़ों को छोड़ के हमको जाना पड़ा है इन लोगों के पास। क्या हुआ, जब भी देखो इंटेंशन ये होता है कोई भी Political Party को जब लोग जुड़ना चाहते हैं, बोलना चाहते हैं कि साहब हम जो है आदित्य सर की Political Party में शामिल होंगे। क्यों होंगे? क्योंकि इन लोगों ने, कोई भी Political Party के जो भी मेंबर्स हैं, जो भी लोग हैं, उन्होंने बोला है कि पहली बात ये, हम आदित्य सर के साथ वॉलंटरीली एसोसिएट होना चाह रहे हैं। ठीक बात, हम एक ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप बनाएंगे, हमारा अपना एक सेम आइडियोलॉजी होगी, हमारा सपना एक सेम पॉलिटिकल व्यू होगा, हमारी हो सकता है कि हमें चाहिए सत्ता, पॉलिटिकल पावर चाहिए हमको, ठीक है, कैसे? थ्रू कॉन्स्टिट्यूशनल मींस, हम संवैधानिक तरीकों से ही, चाहे चुनाव लड़के, चाहे कोई और, ये चाहे कि नॉमिनेट होके, चाहे कुछ भी जाके, ऐसे नहीं कि हम कहीं भी तख्ता पलट कर देंगे, नहीं, हम कूप कभी नहीं करेंगे। हम कूप डेटा समझते हो क्या होता है? कूप डेटा होता है जो पाकिस्तान में होता है। पाकिस्तान में कोई भी, कोई भी पीएम ने कभी अपना फुल टर्म कभी एंजॉय नहीं किया। क्या होता है वहां पे, हर बार कोई पीएम चुना जाता है, अभी इलेक्शन हो रहे हैं, पता चलेगा क्या होगा, उस पर कंप्लीट वीडियो आएगी, वो अलग बात है, ठीक है। अभी हम जानते हैं कि जब भी हमारा कोई कूप होता है कहीं पे, कू कहते हैं ऐसे, पीई साइलेंट होता है, ठीक है, तो जो कू होता है, जब भी कहीं पे, अ, कोई असंवैधानिक तरीके से, म्यांमार हो, चाहे आसपास कोई अफगानिस्तान हो, चाहे कोई श्रीलंका हो, चाहे कोई और जगह हो, जहां पे भी संवैधानिक तरीके से सत्ता नहीं मिली किसी भी शख्स को, किसी भी पार्टी को, किसी भी ग्रुप को, तो हम कहते हैं कि वहां पे हुआ है तख्ता पलट। कोई, कोई सरकार चुनी हुई बैठी थी, उसको हटा दिया गया, लोग आके बैठ गए गद्दी पे खुद ही ऐसे आके। तो वो लोग हुए जो, अच्छा हमारे देश में या और जगह डेमोक्रेसी में जहां पे लोग संवैधानिक तरीके से ही सत्ता पाना चाहते हैं, सत्ता अपनी आइडियोलॉजी लेके आना चाहते हैं, who desire to work for promoting the national interest, के देश के हित की बात करने आए हम और कोई दूसरी बात नहीं करेंगे। अब हमने या पॉलिटिकल साइंटिस्ट ने इनको क्लासिफाई किया है कि जो भी आजकल के जमाने के मॉडर्न डेमोक्रेसीज हैं, यहां पे कुछ चार तरीके की पार्टीज होती हैं। इसके बाद और भी क्लासिफिकेशन है विचारधारा के ऊपर, वो भी देखेंगे। तो सबसे पहली क्लासिफिकेशन जो बिल्कुल एक नासमझ को भी समझ में आ जाए कि अच्छा कुछ पार्टी होती हैं जो रिएक्शनरी होती हैं। रिएक्शनरी वो होती हैं जो पुराने एकदम तरीके से अटकी हुई हैं अभी भी, जो नहीं बदलना चाहती कुछ भी, जिन्हें चाहिए जैसा पुराना सिस्टम था, जो पुराना सोशियो इकोनॉमिक ओल्ड स्ट्रक्चर जो था, पुराने पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन में वही चलते रहे, कोई चेंज ना हो। इसके बाद आती है कंजर्वेटिव पार्टीज। कंजर्वेटिव होती हैं जो वैसे ही बना के रखना चाहती हैं जैसा स्टेटस को है। जैसा स्टेटस को समझते हो आप क्या होता है? स्टेटस को माने कि आज जो, अ, स्ट्रक्चर है, आज जो एल्गोरिदम है, आज जितना भी, अ, जो।
एनालॉजी है, कुछ भी है, आइडियोलॉजी है, वैसे की वैसी रहे। फिर आते हैं लिबरल पार्टीज। लिबरल पार्टी होते हैं जो बात करते हैं कि नया जमाना क्या हो सकता है, नई हमारी कोई और हायरार्की क्या हो सकती है, कोई नया हमारी विचारधारा क्या हो सकती है, जो रिफॉर्म करना चाहते हैं एग्जिस्टिंग संस्थानों को, ठीक है, ओके। फिर चौथी पार्टी आई रेडिकल पार्टी। रेडिकल पार्टी वो होती है जो सब कुछ उखाड़ फेंकना चाहती है, एक नया ऑर्डर लेके आना चाहती है और एस्टेब्लिश करना चाहती है और ओवरथ्रो करना चाहती है एग्जिस्टिंग संस्थानों को, बोलना चाहती है। जैसे बोल्शेविक रेवोल्यूशन रशिया, कोई भी रेवोल्यूशन ले लो, वहां पे जो पार्टी आई है वो पार्टी ने यही बोला है कि जितने ये पुराने संस्थान हैं ये ओल्ड वर्ल्ड के हो गए हैं, ये पुराना जमाना गया, अब हम नया जमाना ला रहे हैं, हम जार को हटाएंगे, हम लेनिन को बिठाएंगे, हम एक सोशलिस्ट रिपब्लिक बनाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे। तो वो लोग हुए, तो वो लोग बहुत ही भयंकर होते हैं, वो लोग रेडिकल होते हैं। अब इन्हीं रेडिकल पार्टीज को जब जब पब्लिक का समर्थन मिलने लग जाता है तब क्या होता है, तख्ता पलट ही हम, आ, हम उसे कह सकते हैं, पुराना सारा धराशायी हो गया पुराना सिस्टम, अब नया एक जमाना आ गया, ठीक है, ये बात हुई। आगे गए, हमने कहा और भी कोई तरीका है? यस है, on the basis of ideology, विचारधारा की लड़ाई। विचारधारा कुछ तरीके से हमने बांटी है, ये ये कहना है पॉलिटिकल साइंटिस्टों का। कैसे? हम कहते हैं कुछ पार्टी लेफ्ट है, कुछ सेंट्रिस्ट है, कुछ राइट विंग है। समझ में आ गई? कुछ को समझ में तो आई गया क्या क्या है। लेफ्ट पार्टी हुई हमारी रेडिकल पार्टीज, ये थ्योरी में है, ठीक है। इनका अपना एक सोशल इक्वालिटी की हमेशा बात करने निकलते हैं, ये सोशलिज्म की बात करने निकलते हैं, ये समाजवाद हो साम्यवाद हो, ये वो बात करते हैं, सीपीआई सीपीआईएम ये लोग हैं, ठीक है। सेंट्रिस्ट पार्टी हैं जो इशू बेस्ड आइडियोलॉजी लेके रहती हैं, लिबरल पार्टी कहलाती हैं ये, कि ये सबको समेट के साथ लेके चलना चाहती हैं। Congress party for example. BJP हमारी रिलीजियस कंजर्वेटिज्म भी चाहती है, कंजर्वेटिव पार्टी कहलाती है, रिएक्शनरी पार्टी कहलाती है, कि पुराना सारा सिस्टम जो है बेकार रहा, कुछ नहीं हुआ है, हम बताएंगे अब सही चीज क्या है, ठीक है। तो ऐसे करके हमने तीन डिवीजन तो देख लिए जो अपने ही देश में है। अब वर्ल्ड में भी काफी कुछ हुआ है, काफी कुछ लोगों ने अपनी अपनी अपने अपने तरीके से वहां की डेमोक्रेसी काम कर रही है। कैसे? यूएसएसआर में देखो, चाइना में देखो, यहां पे क्या है, single party rule, one party rule, CCP है, है तो है ही। अब आपको पता है यूएसएसआर में आ, जो जब यूएसएसआर हुआ करता था, सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक, तो उसमें एक सबसे बड़ी संस्था थी CCCP, central committee of the communist party. ये एक ही पार्टी है। इस सीसीसीपी के पास सब कुछ था। ये जो पिक्चर देख रहे हो ये है चाइना की सीसीपी की, चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी की, ठीक है। तो दोनों अलग अलग है, नाम भी दोनों के सिमिलर है, एब्रीवेशन सिमिलर है, पर नाम अलग अलग है। ओके फाइन, यहां पे एक ही पार्टी है, कोई ऑपोजिशन की जरूरत नहीं है यहां पे, not at all required, thank you, हम काम कर रहे हैं, कर लेने दो, ठीक है। दो पार्टी सिस्टम चला, ये चलता है ज्यादातर मॉडर्न डेमोक्रेसीज में जो मैच्योर हो गई हैं। मैच्योर डेमोक्रेसीज में हमेशा आप देखना कि क्या होगा, लोग आखिरी में दो या तीन तरीके से विभाजित हो सकते हैं, एक तरफ होंगे डेमोक्रेटिक, एक तरफ होंगे रिपब्लिकन, ऐसे करके, ठीक है।
जो हमारे ब्रिटेन में है कंजर्वेटिव है, लेबर पार्टी है, ऐसे करके हैं। अब इंडिया में मल्टी पार्टी सिस्टम है क्योंकि यहाँ पे कई तरह के रीजनलिज्म है, कम्युनलिज्म है, सब कुछ है। तो फ्रांस हो चाहे स्विट्जरलैंड हो चाहे इटली हो इंडिया हो, यहाँ पे है खूब सारी पार्टीज है हमारे यहाँ, देख रहे हो सब तरीके, कोई नेशनल पार्टी है, कोई लोकल पार्टी है, कोई रीजनल पार्टी, कोई अनरिकॉग्नाइज्ड है, कोई रजिस्टर्ड है, कोई नहीं है, ऐसे ये सारी पार्टी सिस्टम हमारे यहाँ आ गए। इंडिया में हम फोकस करेंगे क्योंकि हमें तो यही पढ़ना है। हम जानते हैं इंडिया में सबसे पहले तो मल्टीपल पार्टी सिस्टम है क्योंकि कई सारी पार्टियां या देश भर में बहुत पार्टी हैं। इलेक्शन कमीशन पर कई सारी जिम्मेदारी यही चीजों की है कि इन पार्टियों को संभाले रखो, बस, ठीक है। अब इंडिया का क्योंकि वास्ट साइज है, इतनी डाइवर्स सोसाइटी है हमारी, डाइवर्सिटी है, यूनिटी इन डाइवर्सिटी है हमारे यहाँ। इसके अलावा हमें यह पता है कि हमारे यहाँ हर किसी को एडल्ट फ्रेंचाइज का हक है, universal adult franchise, one man one vote, one person one vote, ठीक है। तो इसकी वजह से क्या हुआ है, कई सारी Political Parties का प्रोलिफरेशन हुआ है, यानी प्रोलिफरेशन होता है पैदा होना, बढ़ना, टू इंक्रीज, ठीक है, ये हुआ। अब हम ये समझ गए कि अच्छा ठीक है, इंडिया में ये तो चीज चल निकली। फिर इसके बाद इंडिया यही चीज का दावा भी करता है कि हमारे यहाँ सबसे ज्यादा largest number of Political Parties हैं, कई सारे स्पेक्ट्रम है लोगों के जिनको लेफ्ट से right, communalism, non communal parties, कुछ पार्टी संप्रदायवाद चाहती है, कुछ पार्टी हैं जो कुछ नहीं चाहती हैं, तो सबके लिए सबका कुछ ना कुछ एक पार्टी का अलाइनेशन तो है ही है, अलाइनमेंट है ही है, ठीक है, हम किसी ना किसी पार्टी की तरफ झुकी जाते हैं, ये होता है। अब ये डाइवर्सिटी जो है इससे एक प्रॉब्लम भी आ रही है। प्रॉब्लम हम देखते ही हमेशा, हंग पार्लियामेंट, पार्लियामेंट ही अटक गई है, हंग सभा है, लोकसभा जो है, विधानसभा जो है, सारी की सारी हंग है। जो गठबंधन सरकारें होती हैं, ये एक रेगुलर ऑकरिंग फिनोमेना हो गया है। नाइंटीज़ में तो हमने खूब देखा है, गठबंधन सरकार है, कभी चौधरी चरण सिंह जी की आ रही है, कभी वाजपेयी जी की आ रही है, कभी नरसिम्हा राव जी की आ रही है, कभी यूपीए आ रही है, कभी कोई और आ रही है। तो गठबंधन सरकारें आती हैं, गठबंधन में क्या होता है, अलग अलग विचारधाराओं की पार्टियां एक साथ आती हैं, कहती हैं हम बनाएंगे एक प्राइम मिनिस्टर की सरकार और इस सरकार में सारे तरह की पार्टियों का योगदान होगा। अब वो सरकार क्योंकि इतनी सारी गठबंधन से आई है तो वो सरकार वैसे ही बेचारी काम करने में उसे बहुत दिक्कत आएगी। ये पार्टी कहेगी अरे हम तो नहीं मानने वाली पॉलिसी, कैसे ला रहे हो तुम, हमारा तो हम सपोर्ट छीन लेंगे, सपोर्ट छीन लेंगे, सरकार गिर जाएगी, लो। फिर ये प्रॉब्लम ये होनी क्रिएट हुई। क्रिएट ही तब हुई जब कांग्रेस का जो एक जो एक जो डोमिनेंस था वो टूटना शुरू हुआ। ये मैप आप देखो 1967 का मैप है, जब उस समय यूपी उत्तराखंड एक हुआ करता था, जब पंजाब और पेप्सू बहुत बड़ा एक स्टेट हुआ करता था। पेप्सू में जो है हमारे हिमाचल का एरिया, देखो हिमाचल इतना पीला पीला सही रह गया, ये है हिमाचल, अभी तो हिमाचल पूरा अपने आप में फुल फ्लेजेड स्टेट है। अब हम देख रहे हैं एमपी छत्तीसगढ़ एक ही है, आंध्रा अनडिवाइडेड था उस समय, बिहार उस समय टूटा नहीं था तब तक। तो ये रीजन समझ में आ रहा है कि हाँ ये वो समय रहा होगा जब कांग्रेस का रूल है। कांग्रेस की मेजोरिटी 1967 से ही हमने देखा टूटनी होनी शुरू हो गई थी। क्या हुआ था, क्योंकि क्योंकि 67 के बाद ही जनता पार्टी आई, जनता दल बनी वो बाद में, फिर बीजेपी बनी बाद में। तो रजनी कोठारी जी मैम बहुत बड़ी पॉलिटिकल साइंटिस्ट, तो इन्होंने बताया है कि डोमिनेंस जब कांग्रेस का हुआ करता था तब हम उसको एक ऐसा एरा बोल सकते हैं जब वो वन पार्टी डोमिनेंस सिस्टम था, यानी कि कांग्रेस सिस्टम था, कुल मिला के अगर आसान भाषा में बोलो तो। यही है इंडिया का कि इंडिया का भले ही कितना मल्टी पार्टी सिस्टम रहा हो, कांग्रेस पार्टी डोमिनेट करती गई, क्योंकि उसी में आईएनसी के लोग थे जो फ्रीडम फाइटर्स होते थे, जिन्होंने आजादी की लड़ाई लड़ी थी। लोग उन्हें कहते थे अरे साहब आप जानते हो, आप बैरिस्टर साहब हो, आप बड़े आदमी हो, लीडर हो, हमारे नेता, आप जेल में रहे हो। नेहरू जी।
नाइनटीन थर्टी फाइव में वो शख्स जेल में रहा है आठ साल, तो कैसे नहीं लोग उनके पीछे रहेंगे कि सर आप आठ साल जेल में रहे थे, आपने देश आजाद कराया है, prime minister please take over. तो उस उस पार्टी को हमने पूरी तो हमने पूरी उनको शिद्दत से हमने उनको जिताया। कई सारे स्टेट्स में इलेक्शन हो रहा है, लेकिन हम देख रहे हैं कि अच्छा ठीक है कांग्रेस अभी भी लेकिन वजूद में है। ये ये सिक्सटी सेवन के इलेक्शन के बाद ये हुआ है, उसके बाद शुरू हुई है। Congress did not get majority in sixty seven assembly, ठीक है। इन जगह पे चलो अपनी अपनी और रीजनल पार्टी उभरनी शुरू हो गई, टूटना शुरू हो गया कांग्रेस का। जो पहले कांग्रेस का ही पूरा एक रीजन हुआ करता था वो अब थोड़ा थोड़ा सिकुड़ना शुरू हुआ, ठीक है, ये होने लग गया। अब इस शिफ्ट के बाद ही से हम देख रहे हैं कि कॉम्पिटिटिव माहौल हो गया है जिसमें मल्टी पार्टी सिस्टम इंडिया का इवॉल्व होना शुरू हुआ। रीजनल पार्टी, लोकल पार्टी, ये पार्टी, द्रविडियन पार्टी, सब पार्टी आ गई हमारे यहाँ। सब पार्टियों ने कहा कि अब हम हैं लोगों के लिए बात करने वाले, कांग्रेस को नहीं पड़ी है किसी की भी, हम बात करेंगे अपने यहाँ के लोगों के लिए, रीजनलिज्म हमारा हम मानेंगे, जो जो हमारी कम्युनिटी हम उसके लिए बात करना शुरू कर रहे हैं। ये हुआ। फिर हम आगे गए, हमने कहा क्या है जब ये पार्टियां आ भी रही हैं तो कोई प्रॉब्लम आ रही है, कुछ आ रही है? यस आ रही है। आप बीजेपी को छोड़ दो और जो दो कम्युनिस्ट पार्टी है उनको छोड़ दो, इसके अलावा बाकी जितनी पार्टी है उनका आप कोई क्लियर आइडियोलॉजी नहीं देखोगे। बीजेपी की क्लियर आइडियोलॉजी है कि हम एक चीज पर फोकस कर रहे हैं, हम उस पर फोकस करते रहेंगे। यही बीजेपी ने मैनिफेस्टो में कहा भी था, चाहे 2003 का इलेक्शन हो, 2004 का हो, चाहे 2014 का हो, फर्क नहीं पड़ता है। बीजेपी की अगर आइडियोलॉजी है, दे स्टिक टू इट, ठीक है। CPI, CPIM stick to it कि कम्युनिज्म हम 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 बिलीव करते हैं, दूसरी कोई चीज में बिलीव नहीं करते, ठीक है। तो किसी और पार्टी ने कभी अपना कोई कोई क्लियर आइडियोलॉजी इतना ज्यादा मैनिफेस्टो में नहीं बताया, कहीं नहीं बताया। और ये जो पार्टीज है भी, ये अगर इनका सिमिलर आइडियोलॉजी है भी, तो ये सब पार्टी जितनी भी हैं सब कुछ ही घुमा फिरा के दो ही तीन तरीके की बातें करती हैं, जो है डेमोक्रेसी की, सेक्युलरिज्म की, सोशलिज्म की, इसके अलावा हमारा गांधीज्म की। चलो ठीक है। अब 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 यहां पे एक प्रॉब्लम आती है कि सब पार्टी को आखिर में चाहिए क्या? खाली हल्ला दंगा थोड़ी करना है, उन्हें चाहिए सत्ता, उन्हें चाहिए परस्यूट ऑफ पावर। कुल मिला के वो इसीलिए तो आए हैं ताकि सत्ता में आ पाए। तब वो कहते हैं कि भाई परस्यूट ऑफ पावर में अगर हमें आना पड़ेगा, दैट मींस कि हमें हो सकता है अपनी विचारधारा की लड़ाई को थोड़ा तो भाई अपनी थोड़ी देर पीछे करना शुरू करना पड़े, कुछ और हम लोगों से बात करना शुरू करेंगे जो लोग अभी तक जिनसे हम कहते थे अरे दुश्मन हो तुम तो, तो फिर होता है महाविकास अघाड़ी, फिर होता है महागठबंधन, फिर ऐसी चीजें होती हैं। तो ये सब होता है कि pursuit of power often overrides the ideological consideration. जिन जो विचारधारा कंसिडर करते थे ये लोग पहले, तो फिर पार्टीज बाद में क्या करती, क्योंकि हमें सत्ता चाहिए तो हम क्या करते हैं, आइडियोलॉजिकल स्टांस अपने थोड़े आगे पीछे कर सकते हैं, मोड़ लेते हैं, देख लेते हैं हाथ मिला के क्या होता है। फिर इसी वजह से क्या हुआ, politics has shifted towards issue based agendas, ना कि ना कि आप प्रैग्मेटिज्म की बात करो, ना कि आप आइडियोलॉजिकल, जो आइडियोलॉजिकल जो आपका कमिटमेंट था, जो विचारधारा की आपकी जो विचारधारा समझते हो ना क्या होता है, जैसे कोई पार्टी की विचारधारा है कि भाई हम तो खाली आ, सेक्युलरिज्म में बिलीव करते हैं। अब कोई पार्टी हो सकती है कहते हैं सेक्युलरिज्म गया भाड़ में, नहीं चाहिए हमें सेक्युलरिज्म क्योंकि उससे हमें हेल्प नहीं हुई है। तो विचारधारा की अगर कोई पार्टी कहती है साहब हमारी विचारधारा यही है, हम नहीं बदलेंगे इससे, तो वो पार्टियां भी हमने देखा है बाद में वो हाथ मिला लेती है, दूसरी पार्टी से कुछ और कर लेती है, विचारधारा गया ऐसी तैसी नहीं कर रहे, ऐसे हो जाता है। अब हम आगे, ये सारा चैप्टर आपका जी एस फोर का सिलेबस है, ये जी एस टू में तो कम दिखेगा, जी एस फोर में ज्यादा आएगा ये, और जी एस टू में क्वेश्चन आया भी तो वहां पे आपको डेटा अपना देना पड़ेगा कि साहब देखो इलेक्शन का डेटा ये कह रहा था, इनका मैनिफेस्टो पहले ऐसा होता था, ये होता था, वो होता था, ठीक है, ओके। हम देख रहे हैं पर्सनैलिटी कल्ट। पर्सनैलिटी कल्ट हमेशा रहा है देश में, चाहे हम देखो ये एक पैराडॉक्स है हमारे देश में। क्या हो रहा है कि हम एक तरफ थ्योरी में, संविधान में, इलेक्शन के रूल्स में, इलेक्शन मैनिफेस्टो में, हम हर जगह जो दूसरी तरीके से डेमोक्रेसी को अपना स्थापित करना चाहते हैं वो कैसी है, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी, पार्टी वाला। पर असल में क्या होता है, it is always personality cult, it is it is always always, चाहे नेहरू के टाइम की बात कर लो, चाहे इंदिरा जी के टाइम की बात कर लो, चाहे कोई और के, चाहे और किसी भी समय की बात कर लो, आप नेहरू, चाहे मोदी जी के समय की बात कर लो, तो अब इंदिरा मैम भी थी। आप एक चीज याद करो, मैंने आपको पहले भी पढ़ाया था कि जब जब politics revolves around one personality, nation takes the back seat. जब भी पॉलिटिक्स हुई है किसी एक व्यक्ति के अराउंड, तब तब नेशन तो पीछे रह गया, देश पीछे रह गया। फिर इंदिरा हटाओ देश बचाओ, ये हो रहा है। इंदिरा के बाद क्या करोगे आगे तो बताओ, हाँ नहीं वो नहीं पता, पहले इंदिरा हटाओ, ये हो रहा था। अब गरीबी हटाओ, इससे बढ़िया गरीब को ही हटा दो, ये सारी बातें होती थी कि एक बार आपने पर्सनैलिटी के अराउंड बात करना शुरू कर दिया, देन आगे की आपकी सारी कहानी फिर उस पर्सनैलिटी के अराउंड ही रहेगी, वो पार्टी का अस्तित्व ही उस पर्सनैलिटी की वजह से ही है। ठीक है, एक कोई प्रोमिनेंट लीडर है, कोई जो पूरी पार्टी को और उसकी विचारधारा के ऊपर वो ओवरशैडो कर रहा है, सब कुछ हो रहा है, यही हो रहा है। हम देखते हैं कि leaders rather than party manifestos become the primary identification, ये आइडेंटिफायर है। लोगों को ये समझ में आता है कि हाँ साहब हमारी ममता दीदी, हाँ साहब हमारी जयललिता दीदी, हमारे हमारे डीएमके के प्रमुख, हमारे नेहरू, तो तो हाँ ठीक, तो हमारे मोदी जी, हमारे गांधी जी, ठीक है, ये लोग हैं। अब ये समझ में आता है लोगों को। लोगों को कभी गांधी जी ने, अंबेडकर जी ने जब संविधान लिखा था, उन्होंने कितनी अच्छी बातें करी थी कि साहब लोग चुनाव करेंगे अपने एमपी का, अपने एमएलए का, आसपास के जो जाके उनको रिप्रेजेंट करेगा। बाद में वो एमएलए एमपी किसी पार्टी का हो तो ठीक है, अब जब वो किसी पार्टी का हो गया तो लोगों को चुनाव करना है, लोग तो कहते हैं पार्टी का नेता कौन है हमें ये बताओ, वो नेता जो भी होगा हम उसको हम उसका जो भी कैंडिडेट है हम उसको वोट दे देंगे, चाहे वो हमारा आदमी है, चाहे वो हमारे लिए बात करने जा रहा है कि नहीं जा रहा, फर्क नहीं पड़ रहा। नहीं, वो खाली Political Parties की बात होगी, कोई पर, कोई आ, उन, उनकी बात नहीं कर रहे हैं हम, ऊपर नेता कौन है हमें ये बताओ बस। तो इसकी वजह से परसेप्शन ये बन गया है कि there are political personalities rather than political parties in India.
और यह हमेशा हुआ है, जब भी हमने कभी भी Political Parties से हट के हमने किसी नेता की बात करी है कि साहब इसी नेता के अराउंड सारी पॉलिटिक्स है, इसी नेता के अराउंड सारी कैबिनेट है, सब कुछ है, देन देश तो पीछे छूट गया गया। फिर उसी पॉलिटिक्स, फिर उसी के अराउंड पॉलिटिक्स होती रहेगी। अरे अरे मोदी नहीं तो कौन, तो कौन, अरे कौन नहीं होता है, ऑपोजिशन चाहिए, ऑपोजिशन होनी चाहिए स्ट्रांग। अभी चैप्टर में आगे देखना, ऑपोजिशन कभी स्ट्रांग रही नहीं है हमारे यहाँ, चाहे किसी भी समय की बात कर लो आप। अब ट्रेडिशनल हमारे कैसे फैक्टर्स रहे हैं, हम देखते हैं हमेशा कि वेस्टर्न डेमोक्रेसी हम हम चाहते भी हैं, ठीक है, वेस्टर्न कंट्रीज का जो डेमोक्रेसी है बढ़िया है, अच्छा लगता है देखने में, तो वहां पे बात होती है सोशियो इकोनॉमिक और पॉलिटिकल प्रोग्राम्स की। हमारे यहाँ यहाँ पे many parties in India are based on factors like जो छोटे मोटे फैक्टर्स हैं, रिलीजन, कास्ट, लैंग्वेज, कल्चर, हम यहीं के अराउंड ही लड़ते रह गए। तो ये एक इशू बनता है जब हमें अपना प्रतिनिधित्व करके भेजना होता है, चुन के भेजना होता है। अब ये जो पार्टीज होती हैं, they often prioritize communal and sectional interest over the general public interest. इन्हें लोक हित की भलाई से आगे बढ़ के ये जाते हैं कि अपने कास्ट का हित हो रहा है कि नहीं, अपने सेक्शन का, रिलीजन का हित हो रहा है कि नहीं, तो जनरल लोक हित तो गया, वो नहीं, उस पर कोई ध्यान दे रहा है। अब रीजनल पार्टीज आ जाती हैं इसी बीच में। यहीं पे इंडियन पार्टी सिस्टम में आता है कि कई सारी न्यूमरस रीजनल पार्टीज आई। ये देखो आप, कांग्रेस का ये ब्लू लाइन है, ठीक है, ओके। बीजेपी का ये लाइन है 1984 से शुरू होता है। अब इसके बाद बाकी अदर पार्टीज हैं जिन इनका भी राइज होना शुरू हो जाता है। जैसे जैसे कांग्रेस का डाउनफॉल हुआ, वहीं पे रीजनल पार्टीज का अप अप ग्राफ शुरू हो गया है। सो, हम समझेंगे क्या हुआ है। ये जो पार्टीज हैं, तो पहले तो इनका एजेंडा हुआ करता था from regional to national relevance. ये पहले अपने रीजनल के अराउंड बात कर रहे हैं, द्रविड़ पार्टी है, ठीक है, अपने अपने द्रविड़ रीजन में अपना काम कर रहे हैं, बाद में लेकिन फैल गए, ऊपर तक आ गए, सब कुछ पूरे नेशनल नेशनल लेवल पे इनकम्पस कर लिया, ये समझ में आ गया इनको। फिर holding power in various states, क्योंकि कर्नाटका में भी हो जाएंगे, तमिलनाडु में भी हो जाएंगे, आंध्रा में भी हो जाएंगे, ये हो जाएंगे, ठीक है, ऐसे चल रहा है। अब यहां पे नेशनल पॉलिटिक्स में क्योंकि हम देखते थे सरकारें गठबंधन की, तब हम देखना शुरू किया हमने कि अच्छा रीजनल पार्टी का यहां इंपॉर्टेंस है कि रीजनल पार्टी जब सत्ता बनवानी होती है तब रीजनल पार्टी का ध्यान आ जाता है कि साहब सेंटर में हमें जो जो सरकार बनानी है गठबंधन की, अब उसमें <clears throat> अलायंस में चाहिए, गठबंधन में, कोएलिशन में साउथ की पार्टी भी चाहिए, वेस्ट की पार्टी भी चाहिए, ईस्ट की पार्टी भी चाहिए, नॉर्थ की पार्टी भी चाहिए। वहां रीजनल पार्टीज का जो ग्रोइंग इन्फ्लुएंस है वो बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया, कि particularly notable in the context of जो हमारी कोएलिशन सरकारें होती हैं। ठीक है, कोएलिशन सरकारों का फायदा नुकसान दोनों चीजें हैं, देख रहे हो आप, ये सारे ऐसे ऐसे ग्राफ हैं, ये आपको पीडीएफ एक बार देख लेना जरूर, बड़ा अच्छा पीडीएफ है ये। इसमें हमने एज ऑन 13 अप्रैल 2018 हमने बात करी है कि इंडिया में कैसी कैसी हमारी रीजनल पार्टीज हैं। ये 2018 का मैप है, सो डोंट वरी कि इसमें अरे जम्मू कश्मीर क्यों पूरा एक साथ क्यों है, अलग अलग क्यों नहीं है। तो हम बात कर रहे हैं कि अच्छा ठीक है, दिल्ली में है, पंजाब में है, कहीं और है, कुछ भी है, आईएनएलडी है, बिहार में तो है ही ऑफकोर्स, खूब सारी पार्टीज हैं, रोज अपने अपने सब अपने अपने पार्टी बना के बैठे हैं। तो ये मैप आपका बड़ा काम आएगा जब आप एक बार देखना चाहोगे ऐसी डेटा क्या है।
फैक्शंस, डिफेक्शंस, बस आया राम गया राम, यही प्रॉब्लम। फैक्शनलिज्म, हमारा गुट है, शिवसेना रियल हम है, तुम नहीं हो, हमारी एनसीपी हम है, तुम नहीं हो, ये वाला होना शुरू हो जाता है। डिफेक्शन, लोग इधर के उधर जाके बैठ गए। अभी हमने देखा नीलम देवी जी और चेतन आनंद जी, इन लोगों ने बिहार में असेंबली में क्या किया, ये लोग आरएलडी के थे और ये जाके आरएलडी में जब सारे विधायक जब वर्कआउट कर जाते हैं, उसमें तीन विधायक होते हैं जो जाके बैठ जाते हैं बीजेपी वाले इसमें ग्रुप में, बीजेपी और ये जो बीजेडी वाले ग्रुप में, ठीक है, फिर जेडीयू वाले ग्रुप में स्प्लिट हो गया, पार्टियां टूट गई आपस में, पार्टियां मिल गई आपस में, पोलराइजेशन हो गया। ये इंडियन Political Parties में खूब होता रहता है। क्यों? क्योंकि पॉलिटिक क्योंकि जो पॉलिटिशियन सारा जो इन्हें एक चीज का जिन्हें लालच है वो है सत्ता। They are driven by a desire for power and material gains. इन्हें नहीं फर्क पड़ता है जनता क्या चाहती है, जनता क्या करती है, नहीं, ये सब अपना भला देखते हैं। कोई भी पार्टी रही हो, किसी भी समय रही हो, हम हमेशा देखते हैं कि खाली एक जो लूजर होता है वो होता है जनता। हमेशा कोई भी समय में आप ले लो, कभी भी ले लो, यही होता है कि जनता किसी को भरोसा किसी को भरोसा करके भेजती है कि सर आप जाना, हमारी बात करना। पता चला कि उस शख्स ने अपनी विचारधारा बदल दी, वो शख्स कहीं और जाके बैठने लग गया है, किसी और पार्टी से हाथ मिला लिया है, हो गया काम। यही होता है। अब defection practices intensified after the fourth general election जो सड़सठ में हुए थे, यहीं पे शुरू हो गया था कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी देश में होनी शुरू हो चुकी है। उससे पहले तक, सड़सठ से पहले तक कम से कम स्टेबल सरकारें तो होती थी। जो चर्चिल का चैलेंज था नेहरू जी को, नेहरू जी ने उस चैलेंज को एकदम आंखों से एकदम आंखों से लिया और आंखों से जवाब भी दे दिया कि चर्चिल ने कहा था कि ये देश इंडिया जो इतने सारे प्रिंसली स्टेट्स का बना हुआ है, ब्रिटिश प्रोविंसेस का बना हुआ है, ये स्टेट नहीं, ये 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 इंडिया कंट्री चलने नहीं वाली, दस साल भी देख लेना। नेहरू जी ने कहा इसको मैं दिखाऊंगा, रुक जाओ। और उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ सड़सठ तक हमारे पास कुछ नहीं तो एक स्टेबल सरकार तो थी ही थी, कोई कुछ भी कह ले, स्टेबल सरकार हुई है। और सड़सठ से पहले तक जब तक हमने सैंतालीस में युद्ध देख लिया, इकसठ में युद्ध देख लिया, बासठ में युद्ध देख लिया, पैंसठ में युद्ध देख लिया, हम तीन युद्ध के बाद भी हम खड़े रहे। हमने कहा ये होता है, ऐसे बनती है सरकार, देख लो। तुम तो कह रहे थे, जाने क्या कह रहे थे, तुम दस साल कह रहे थे, हम बीस साल तक हम स्टेबल रहे हैं। उसके बाद से ही पॉलिटिकल में, जो हमारे पॉलिटिकल हमारे स्पेक्ट्रम में हमने देखा है कि अच्छा ठीक है, इंस्टेबिलिटी शुरू हो गई है, लोगों में विभाजन हो गया है, कभी कोई पार्टी, कभी कोई पार्टी, कोई स्विच, कभी कोई डिफेक्शन, कभी कोई कुछ, ये होना शुरू हो गया। ये इसकी वजह से पार्टियां टूटनी शुरू हो गई, नेशनल पे भी और स्टेट लेवल पे भी। ये सब ये सब तो बढ़ना ही था, ये तो होना ही था। इफेक्टिव ऑपोजिशन जो मैं पहले कह रहा था, इफेक्टिव ऑपोजिशन ये बहुत जरूरी है इंडिया के पार्लियामेंट्री सिस्टम के लिए, जो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी जो थ्योरी में है कि हमारा देश जो है पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है। अब हम यहां ऑपोजिशन की बात करते हुए कैसे ना याद करें, जब हमने विंटर सेशन में देखा था कि 143 एमपीज 143 एमपीज सस्पेंड हो जाते हैं।
क्यों? क्योंकि वो यही पूछ रहे थे कि हमें जवाब चाहिए होम मिनिस्ट्री से कि यहाँ पे पार्लियामेंट के अंदर सिक्योरिटी ब्रीच कैसे हुई। इस बात पे जब इतने सारे एमपीज ऑपोजिशन के ही जब सस्पेंड होते हैं तो कैसे हम पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी उसको घोषित करें। सिर्फ फिर इसके बाद ये जो ऑपोजिशन होती है ये रूलिंग पार्टी के लिए बहुत ही अहम होती है। रूलिंग पार्टी के ऑटोक्रेटिक रवैये को, तानाशाही रवैये को रोकने के लिए, उस टेंडेंसी को चेक करने के लिए, ताकि सरकार कभी भी अगर जाए तो एक ऑल्टरनेटिव सरकार तैयार रहे। आपको पता है ब्रिटेन में मैंने आपको पढ़ाया था शैडो कैबिनेट, किसी को पता है क्या होता है ये शैडो कैबिनेट? यानी कि क्या होता है, जैसे कोई पार्टी सत्ता में है ब्रिटेन में, मान लेते कंजर्वेटिव पार्टी है, ठीक है। अब कंजर्वेटिव पार्टी ऋषि सुनक जी की पार्टी अभी बैठी हुई है सत्ता में, ठीक है। अब ऋषि सुनक जी पीएम है, तो ऐसे ही जो ऑपोजिशन में जो पार्टी बैठी है लेबर पार्टी जनरली, तो लेबर पार्टी में से कुछ ऐसे दस बारह लोग होंगे जो ये बोलेंगे कि मैं शैडो प्राइम मिनिस्टर हूं, मैं शैडो होम सेक्रेटरी हूं, मैं शैडो फॉरेन सेक्रेटरी हूं, ऐसे करके, यानी मैन टू मैन मार्किंग हो रखी होगी सब लोगों की, सब लोगों पे। पीएम के ऊपर किसी एक जो लीडर ऑफ ऑपोजिशन होगा उसकी मार्किंग होगी कि मैं पीएम को चेक करूंगा, आप होम सेक्रेटरी को चेक करना, आप फॉरेन सेक्रेटरी को चेक करना, आप फाइनेंस मिनिस्टर को चेक करना, जो भी करना, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि ऑपोजिशन ने रूलिंग पार्टी के तानाशाही रवैये को रोकने के लिए एक अपने पास अपने अपने हिसाब से ही वहां ब्रिटेन ने एक शैडो कैबिनेट का कल्चर बना रखा है कि अगर कभी भी ये सरकार जाती है जो रूलिंग सरकार है, देन जो क्राउन है, राजा है, वहां रानी थी पहले तो, तो क्राउन के सामने ये ऑपोजिशन जाके कह सकती है मैम या sir, your majesty, we have the numbers, we we can form the government in your name, आप प्लीज हमें परमिशन दें, ठीक है। तो ये हो सकता है। अब यहां पे ही स्ट्रॉन्ग और organised national opposition has seldom emerged, कभी ही कभी कहीं हुई होगी since the first general election 1952 के हमारे पहले इलेक्शन थे उन्नीस सौ बावन के, तब से लेके आज तक हमने कभी ऑपोजिशन को गंभीर नहीं देखा है। ऑपोजिशन को हमने कभी भी ये नहीं देखा है कि ऑर्गेनाइज्ड है, एकदम नेशनल है, एकदम एकदम जैसे कहते हैं एकदम मजबूत ऑपोजिशन कभी हुई नहीं है। खाली वाजपेयी जी के समय पे जब ऑपोजिशन में बैठा करते थे तब भी बहुत रेयर इंस्टेंस पे वाजपेयी जी ने खुल के पूरी सरकार के साथ समर्थन दिया होगा। हमने देखा था वाजपेयी जी ने बोला था कि जब चाइना से वॉर हो, जब पाकिस्तान से वॉर हो, हम आपके साथ हैं सर, नेहरू जी प्लीज लड़ो आप, ठीक है, हम हैं पीछे, कोई दिक्कत नहीं है। अभी देश की आंच की बात है, देश पे आंच आ रही है, देश की सुरक्षा पे हम आपका सपोर्ट करेंगे पूरा पूरा, पर किसी और मौके पे हम आपके साथ नहीं है, विचारधारा की लड़ाई है, कैसे आपके साथ हो जाएं। जो घरेलू मुद्दे होंगे वहां ऑपोजिशन पूरी खुल के आपसे बात करेगी। सुषमा स्वराज जी कितनी बढ़िया एकदम एकदम वक्ता थी, एकदम ऐसे बोलती थी ऑपोजिशन, एकदम यूपीए सरकार के चीथड़े उड़ा देती थी बोलते बोलते। ये होता ऑपोजिशन का काम कि ऑपोजिशन ऐसे बात बोले कि एकदम सरकार थर्रा जाए, एकदम ऐसा हो जाए कि अब क्या क्या जवाब दें इन्हें, सबको समझ ही नहीं आ रहा, धर लिया इन्होंने, पार्लियामेंट में धर लिया। पार्लियामेंट में जो चीज अगर बोली जा रही है वो ऑन रिकॉर्ड है, वो लिखी जा रही है और वो पूरा देश देखेगा, सुनेगा बाद में। फिर ऑपोजिशन पार्टीज ने कभी भी यूनिटी नहीं दिखाई, ओके, एंड कॉन्फ्लिक्टिंग पोजीशन ले लेते हैं। ऑपोजिशन में अगर कांग्रेस बैठी है, अगर लेफ्ट पार्टी बैठी है, कोई और पार्टी बैठी है, उनमें आपस में तकरार चल रही है, तो कैसे आप रूलिंग पार्टी के एक आप मैन टू मैन मार्किंग करा पाओगे? आ, कैसे रूलिंग पार्टी में आप ऑटोक्रेटिक उनके रवैये को आप आ, आप आप आ, जो कहते हैं आप उसको चेक कर सकते हो? नहीं कर सकते हो आप कैसे। तो इसी वजह से जो उनका कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म है, कंस्ट्रक्टिव रोल है इसमें जो पूरी नेशन बिल्डिंग में, गवर्नेंस में, वो आ ही नहीं पाता है, होता ही नहीं है, बस मजबूरी। हम आगे चले, हमने कहा पार्टीज आ तो रही हैं, कैसे आ, कौन इनको देख रहा है, कौन संभाल पा रहा है? The answer is election commission. Election commission, election commission का रोल है, यहीं पे इनका रोल है कि यू हैव टू रजिस्टर जितनी Political Parties हैं for elections, for the purpose of elections. अब पार्टीज को आप रिकॉग्नाइज भी, पार्टी को आप रिकॉग्नाइज भी करते हो और आप रजिस्टर्ड भी करते हो, ठीक है। तो आप अगर रिकॉग्नाइज कर रहे हो पार्टी को, then you have to recognise them either as national party और एज अ स्टेट पार्टी, ठीक है। अब यहां पे ही ये आप इनको तब बोलोगे ऐसा जब आप इनका चुनाव में इनका परफॉर्मेंस देखोगे कैसा है। याद रखना, पार्टीज को जो इलेक्शन कमीशन होता है वो रजिस्टर भी करता है और वो, और वो रिकॉग्नाइज भी करता है। जो पार्टियां नेशनल या स्टेट पार्टी नहीं है उन पार्टियों को बोला जाता है कि आप रजिस्टर्ड हो बट अनरिकॉग्नाइज्ड हो। समझे? फर्क समझ में आया कि रजिस्टर तो कोई भी पार्टी सारी हो सकती है, ठीक है, बट रिकॉग्नाइज इलेक्शन कमीशन आपको तब करेगा या तो आपने परफॉर्मेंस बहुत अच्छी करी हो नेशनल लेवल पे या स्टेट लेवल पे, वो आप तब तब रिकॉग्नाइज किया जा रहा है आपको, तब आपको माना जा रहा है कि अरे आपने किया तो है। रजिस्टर करना मतलब क्या, आपकी लिस्ट में सूची में नाम लिखा हुआ, हाँ ठीक है, आप एक पार्टी रहे हो, ठीक है, ओके। अब जो रिकॉग्निशन है ये कमीशन ही देता है, ठीक है, टू द पार्टीज, और इसके बाद इनको कुछ कुछ फायदा मिलता है काफी सारी। जो अगर पार्टी अगर रिकॉग्नाइज हो गई है ऐसी कोई भी, तब ऐसे में इनको जो फायदा मिलता है, कुछ प्रिविलेज मिलती है, जैसे क्या क्या, इनके लिए पार्टी सिंबल अलॉट रहता है, ओके, जो इनको टाइम मिलता है पॉलिटिकल ब्रॉडकास्ट करने के लिए, जो सरकारी टेलीविजन और रेडियो स्टेशन होते हैं, दूरदर्शन, प्रसार भारती, इन जगहों पर ही अपना एडवर्टाइजमेंट, अपना जो है आ, सारा प्रचार कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। अब इसके बाद ही इनको इलेक्टोरल रोल्स का एक्सेस मिल जाता है। इलेक्टोरल रोल क्या होते हैं? इलेक्टोरल रोल होते हैं जो जो जनरल वोटर लिस्ट होती है। अगर आप बड़ी पार्टी हो, आप छोटी पार्टी हो स्टेट की, तो आपको आपके स्टेट का या नेशनल लेवल पे आपका इलेक्टोरल रोल आपको मिल सकता है, जिससे आप तय कर सकते हो कि आपकी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए, कौन से स्टेट में, कौन से प्रोविंस में, कौन सी स्टेट, कौन से जिले में, कहीं भी। तो ये तब मिल सकता है जब आप कहीं भी रिकॉग्नाइज हो रखे हो। रिकॉग्नाइज होना पड़ेगा तब आपको ये फायदा मिलेंगे, उसके अलावा नहीं मिल रहे फायदे। अब किसी पार्टी को हम रिकॉग्नाइज कैसे करें? इलेक्शन कमीशन का कोई प्रोसीजर होता होगा, बिल्कुल है, बिल्कुल क्या है नेशनल पार्टी, पहली बात तो आपको सिंबल अलॉट होता है exclusively for nation wide use, okay ठीक है। अगर आप स्टेट पार्टी हो तो आपका with in their respective states, जहां जहां आप स्टेट पार्टी रिकॉग्नाइज कर लिए गए हो वहां वहां पे आप अपना सिंबल यूज कर सकते हो। जो भी रजिस्टर्ड अनरिकॉग्नाइज पार्टी है उनको क्या होता है, इलेक्शन कमीशन कहता है हमारे पास कई सारे ऐसे चुनाव चिन्ह रखे हुए हैं, इनमें से आप चुन लो अपने आप से, वो फ्री सिंबल है, आप चाहो इनमें से कोई भी। ऐसा नहीं हो सकता अगर मैं आदित्य तिवारी पार्टी अपनी बनाऊंगा तो मैं ऐसी पार्टी में ये नहीं कर सकता कि मेरा चुनाव चिन्ह होगा आ, कुछ भी, मान लेते हैं गेम ऑफ थ्रोन्स का साइन बना लेते हैं, मैं आयरन थ्रोन का चेयर नहीं बना सकता, जो चेयर होती है ये रही चेयर, ऐसे मैं चेयर बना के कुछ भी कर लूँ। तो अब मैं ये चेयर अगर बना रहा हूँ तो ऐसे मेरे मन का ये सिंबल है, ये नहीं मिलेगा जो इलेक्शन कमीशन बोलेगा, क्योंकि आदित्य तिवारी पार्टी अभी नई नई आई है, आदित्य तिवारी पार्टी का अभी कोई अनरिकग्निशन है, कुछ नहीं हुआ है इनका, पर आप रजिस्टर कर दे रहे हैं हम आपको। तो रजिस्टर करने के बाद आपको कुछ सिंबल हैं फ्री के, वो आप उनमें से चुन लो, जो आपको यूज करना कर लो, ठीक है। अब यहां पे नेशनल और state party, they are entitled to nominate 40 star campaigners in during the general elections, fine okay. जो पार्टी खाली सिंपल पार्टी है उनको मिलेंगे nominate 20 star campaigners during general election. क्या होता है, क्योंकि स्टार कैंपेनर क्या होते हैं, मोदी जी है, तो मोदी जी बीजेपी पार्टी के स्टार कैंपेनर हैं। अब इनको वहां जाके कोई प्रचार करने में, कोई प्रसार करने में, कोई रैली करने में कुछ जो हेल्प चाहिए तो वो पार्टी इनके ऊपर खर्चा करेगी। अब वो जो खर्चा होता है वो कमीशन कहता है उसका ब्यौरा दो पहले, पैसा कहां से आया है, कितना पैसा लगा रहे हो, और तुम और, अच्छा तुम पे इतना पैसा है, तुम तुम इतने सारे कैंपेनर्स पे लगा रहे हो, तो ऐसे में नेशनल पार्टी स्टेट पार्टियों को 40 ऐसे स्टार कैंपेनर मिल सकते हैं जिनके ऊपर वो अपना खर्चा कर सकती है। जो अनरिकॉग्नाइज पार्टी है उसको मिलेंगे 20 लोग, 20 अपने 20 स्टार कैंपेनर, ठीक है। इनको मिलता है ब्रॉडकास्टिंग और टेलीकास्टिंग फैसिलिटी ओवर आकाशवाणी, दूरदर्शन, प्रसार भारती, जितने भी हमारे जब भी इलेक्शन होते हैं हमारे, ठीक है। पर चुनना कैसे है, ले कैसे, बताएं कैसे, कौन सी पार्टी नेशनल है, कौन सी लोक, कौन सी ये है वो है। तब हम तब हमने पढ़ा कि देखो अगर आपको किसी पार्टी को नेशनल पार्टी घोषित करना है तो आपके पास 3 से 4 शर्तें हैं, इनमें से आप अगर कोई भी पूरी कर दो, ए, बी, सी और डी, मैं कह रहा हूं आपकी जो अगर आप नेशनल पार्टी अगर आपको बनना है तो आपको ए या बी या सी या डी, ये इनमें से कोई भी एक शर्त आपको माननी, आपको पूरा कंडीशन पूरी करनी है। कैसे? या तो आप लोकसभा में 2% सीट्स जीत लो कम से कम 3 स्टेट से, ओके फाइन, या फिर आप लोकसभा में से 4 सीटें जीतो, ठीक है, और आपने 6% वैलिड वोट सिक्योर करे हैं कम से कम 4 या उससे ज्यादा स्टेट्स में से, ठीक है, ये दोनों कंबाइन होंगी तब जाके बोला जाएगा। फिर हमने बोला 4 सीट आप लोकसभा में जीत गए और आपने 6% वैलिड वोट्स पोल जो हुए थे वो आपने जीते हैं इन 4 और मोर स्टेट्स। ये कहां पे? विधानसभा के इलेक्शन में। अच्छा ठीक है, ये लोकसभा के इलेक्शन में है। अब चौथी कंडीशन ये है, अगर आपको स्टेट पार्टी अगर आप हो 4 स्टेट्स में तो ही आप नेशनल पार्टी बन जाओगे। लो ये भी आसान है।
इजी है, समझ में आया कैसे? ये लोकसभा सीट्स के लिए, लोकसभा इलेक्शंस के लिए, विधानसभा के इलेक्शंस के लिए, और अगर आप चार स्टेट में अगर आप स्टेट पार्टी हो तो आपका काम हो जाएगा, फिर आप नेशनल पार्टी हो, ऐसे ऐसे माना जाता है। अब जो ये नंबर है ना, ऐसा नहीं है कि नेशनल पार्टी जो एक बार बन गई सो बन ही गई, अब ना हिल रही, नहीं, हर इलेक्शन के बाद आपका परफॉर्मेंस देखी जाती है, फिर आपको बदला जाता है, या तो आप स्टेट पार्टी रह गए, या तो आप नेशनल पार्टी बन गए, या आपको हटा दिया गया लिस्ट में से, अब आप ऐसे ही नॉर्मल खड़े हो बस। अब स्टेट पार्टी बनने के लिए भी A B C D E, इनमें से आप कुछ भी जीत लो, कोई भी एक शर्त आप मान जाओ, ए पूरी या बी पूरी या सी पूरी या डी पूरी या ई पूरी, बस इनमें से आपको एक कोई भी ए और बी और सी और डी, ये इनमें से आपको पूरा करना है। कैसे? लोकसभा में आपने एक सीट जीत ली, ठीक है, प्लस आपने छह परसेंट वैलिड वोट सिक्योर किए हैं, ओके ठीक है। या फिर बी कंडीशन क्या है कि आपने विधानसभा में आपने दो सीटें जीती हैं और आपने विधानसभा के इलेक्शन में छह परसेंट वैलिड वोट सिक्योर किए हैं, ठीक है। सी क्या है, आपने लोकसभा इलेक्शन में आठ परसेंट वैलिड वोट जीते हैं पर आपने कोई सीट नहीं जीत पाए। अगर आपके पास आठ परसेंट भी हैं अगर वैलिड वोट्स पर आपकी सीट नहीं बन पाई है, तो भी हम मान लेंगे अच्छा ठीक है आप जीत गए, आप स्टेट पार्टी बन गए, ठीक है। डी कंडीशन क्या है कि विधानसभा के इलेक्शन में आपने आठ परसेंट यही आपने वोट अगर आपने फुलफिल किया है, ठीक है, ओके। ई कंडीशन क्या है कि आपने तीन परसेंट सीट्स आपने जीती है आ, ये इसके विधानसभा के इलेक्शन में, मतलब कम से कम तीन सीट्स हों कम से कम, या फिर तीन परसेंट, जो भी विच एवर इज मोर, ये याद रखना, ये लिखा हुआ है विच एवर इज मोर, लेस नहीं है, विच एवर इज मोर, बस दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. यहां जो लिखा हुआ है तीन परसेंट या तो आपने सीटें जीती हो कम से कम मिनिमम तीन, जो भी ज्यादा हो, बस ये याद रख लेना, ठीक है, फाइन। टोटल लोकसभा सीट्स अगर आपका एक बटे पच्चीस भी है और any fraction thereof allowed to the state, ठीक है, तब देखा जाएगा, ये काउंट होता है, ओके फाइन। <coughs> I am sorry. अब जो रिकॉग्नाइज पार्टीज होती हैं देश में, चाहे नेशनल लेवल पे चाहे स्टेट लेवल पे, ये पार्टीज जनरल इलेक्शन के बाद इनका काउंट देखा जाता है कि आप कितने परफॉर्म कर रहे हो, कितने ज़्यादा लोग आपको मानते हैं, कितने लोग आपके पीछे हैं, कौन लोग आपके साथ जुड़ना चाहते हैं, लोगों का आपके ऊपर ट्रस्ट है कि नहीं है। इसीलिए तब ये जो नंबर है चेंज होता रहता है। और जो नेशनल पार्टी होगी उसको तो आप भाई जाहिर बात है उसको बोला जाएगा ऑल इंडिया पार्टी बोला जाएगा, जो स्टेट पार्टी है उनको बोला जाता है सिंपल सिंपल भाषा में रीजनल पार्टी। ये समय था जब इलेक्शन हुए थे पहले साल, जब पहली बार इलेक्शन हुए थे उन्नीस सौ इक्यावन बावन, उस समय देश में 14 नेशनल पार्टीज थी और 39 स्टेट पार्टीज थी। आज 2019 का जब लास्ट इलेक्शन हुआ था तब सात नेशनल पार्टी रह गई और उसके अलावा बावन स्टेट पार्टी बन गई। ओके, नंबर बड़ा है। ये देखो स्टार करके एक, एक पार्टी यहाँ पे, Bolshevik party of India, Bolshevik party, Lenin का यूएसएसआर में जो आ, जो रेवोल्यूशन हुआ था जिसकी वजह से जार को हटाया गया था और खुद लेनिन ने यूएसएसआर में एक एक बोल्शेविक रेवोल्यूशन अपनाया था, उसके बाद वहां पे उसी के नाम पे यहाँ पे इंडिया में एक पार्टी बन गई, बोल्शेविक पार्टी। चलो ठीक है, ओके।
फाइन, हम आगे गए, हमने कहा अब बताओ। तो 2023 में पिछले साल हमने देखा था कि आप पार्टी को मिला था नेशनल पार्टी का स्टेटस। क्यों? क्योंकि पंजाब, दिल्ली, गुजरात, गोवा, चार स्टेट में ये महारथी बन गए। इनके पास वोट परफॉर्मेंस भी थी, इनके पास सब कुछ था। आज जाके हमारे पास छह रिकॉग्नाइज्ड नेशनल पार्टीज हैं। आई बात समझ में? ठीक है, ये है वो छह पार्टीज। ओके फाइन, चलो ये चैप्टर हमारा इतना प्यारा सा खत्म हो गया। इस चैप्टर Political Parties पर और भी बात हो सकती थी, पर इसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट चैप्टर आएगा जहां पे हमें रीजनल पार्टीज की बात करनी है, तो वहां पे भी बात करेंगे, बहुत बड़ा अच्छा चैप्टर होगा वो भी। तो विद दिस हम इस चैप्टर को कंक्लूड करते हैं। आपके अगली क्लास में मिलते हैं। Till then you keep studying, stay safe, good luck.